Hello friends, welcome to my channel some useful tips by Jayanti. Friends, आज मैं आपके सामने कुछ ऐसी होम रेमेडीज शेयर करना चाहती हूँ जिनका यूज़ करके मेरे बेटे के कॉम्प्लेक्शन में काफ़ी चेंज आया। बर्थ के कुछ मंथ बाद उसका कॉम्प्लेक्शन थोड़ा डार्क हो गया था। फिर मैंने उसकी स्किन में जो अप्लाई किया वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अपनी डेली लाइफ से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में वीडियोस देखने के लिए मेरे channel some useful tips by Jayanti को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। फर्स्टली, जो आप बच्चे को नहलाने से पहले उसकी बॉडी मसाज करते हैं उसके लिए आपको उपटन तैयार करना है। उपटन तैयार करने के लिए आपको बेसन लेना है, उसमें फोर से फाइव ड्रॉप्स आपको बादाम ऑयल की डालनी है और फिर उसमें मलाई मिलानी है और उसे आप एक आटे का जैसे लोई होती है जिससे हम रोटी बनाते हैं उस तरह की आपको लोई तैयार कर लेनी है। और फिर जब वो लोई तैयार हो जाए तो उस लोई से आपको बच्चे की जो बॉडी पे अपनी हथेली हथेली में आपको लोई को लेना है और बच्चे की बॉडी में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज उससे मसाज करनी है। उससे जो बच्चे की जो स्क्रब, वो बच्चे के लिए एक स्क्रब का काम करेगा। और जो बच्चे का कॉम्प्लेक्शन डस्ट और पॉल्यूशन की वजह से डार्क हो गया है उससे वो क्लीन करने में काफ़ी हेल्प करेगा। इस तरह से मसाज करने के बाद आपको बच्चे को गुनगुने पानी से नहला देना है, जिससे जो भी उसके स्किन में एक्स्ट्रा जो भी बेसन लगा होगा वो निकल जाएगा। जब आप बच्चे की ऑयल मसाज करते हैं तो बच्चे की ऑयल मसाज करते समय आपको कोकोनट ऑयल का यूज़ करना है। आप यहाँ पे अगर आप वर्जिन कोकोनट ऑयल का यूज़ करते हैं तो वो सबसे बेस्ट रहता है बच्चे के लिए, लेकिन अगर आप वर्जिन कोकोनट ऑयल का यूज़ नहीं कर पाते हैं उस केस में आप नॉर्मल जो कोकोनट ऑयल आता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि अगर आपको अवेलेबल होता है तो आप वर्जिन कोकोनट ऑयल का ही यूज़ कीजिएगा। जब भी आप बच्चे को धूप में ले जाएं आपको उसकी बॉडी में एलोवेरा जेल अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो भी आप एलोवेरा जेल उस यूज़ करते हैं वो आपको बिल्कुल हेल फ्रेश जो एलोवेरा प्लांट होता है उसकी लीव्स को थोड़ा तोड़ के जो उसके बीच का हिस्सा होता है वो बच्चे को लगाना है। अगर आपको एलोवेरा प्लांट नहीं मिल रहा है तो आपको जो मार्केट में बेबीज़ के लिए स्पेशल जो सनस्क्रीन होती है वो भी आप बच्चे को अप्लाई कर सकते हैं धूप में ले जाने से पहले। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कोई भी फालतू चीज़ें नहीं लगानी है बच्चे की स्किन पे, क्योंकि जो बच्चे की स्किन होती है वो बहुत सॉफ्ट होती है। तो आप बच्चे की स्किन पे वही अप्लाई कीजिए जो आपके बच्चे को सूट होता है, जिससे आप जिसको अप्लाई करने से आपके बच्चे की स्किन में कोई दाने या फिर कोई रैशेस नहीं होते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और अपडेट्स के लिए मेरे channel some useful tips by Jayanti को अभी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.